Shivam tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों, बिहार इंजीनियरिंग का जो Mop up round counselling है उसका जो ऑफिशियल नोटिस है वो आज अभी जारी हो चुका है। और दोस्तों, जो बहुत सारे स्टूडेंट अभी तक एडमिशन नहीं करवाए और किसी कारणवश उनका एडमिशन नहीं हो पाया था, तो उनके लिए ये मॉपअप काउंसलिंग हो रहा है। तो दोस्तों, बीसीसी बोर्ड ने अभी अभी ऑफिशियल नोटिस जारी किया है। दोस्तों, कल भी स्टूडेंट पूछ रहे थे, लेकिन मैं क्या बताता, जब मेरे पास कोई न्यूज़ नहीं थी तो मैंने नहीं बताया। मैंने बोला कि अभी शायद इसका कोई उम्मीद ही नहीं है, लेकिन बीसीसी बोर्ड ने फिर से एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है और उन्होंने बताया है कि जो ugeac 2020 के आधार पे बिहार के जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है और एक एक्जल्ट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग जो प्राइवेट है, वहाँ पे Mop up round की काउंसलिंग होगी। तो दोस्तों, यहाँ देखिए नोटिस में साफ-साफ लिखा है कि उक्त विज्ञापन के द्वारा राज्य के जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज और प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज वैशाली का है, उसमें प्रवेश के लिए जो जेईई मेंस 2020 में एग्जाम हुआ था और उसी के जो आवेदन हुए थे उसी के बेसिस पे तो उसका जो दो राउंड का काउंसलिंग है वो 20 जनवरी तक संपन्न हो चुका है। उसके बाद में दोनों चक्र के आधार पे जो नामांकन हुए उसमें बहुत सारी सीटें हैं वो खाली रह गई है और उन्हीं खाली सीटों पे Mop up round करवाया जा रहा है। तो दोस्तों, इसमें बताया गया है कि Mop up round counselling में आयोजित हेतु आयोजित किया गया है, इसमें सम्मिलित होने के लिए जो जिनको भी पात्रता प्राप्त इच्छुक अभ्यर्थी हैं, चाहे वे पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरे हो या किसी कारणवश नहीं भरे हो, वो फिर से fresh registration and application form भरने के लिए के लिए निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, हुआ क्या कि बहुत सारे स्टूडेंट का सीट नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? तो उन्होंने चॉइस बहुत कम दिए, तो उनका कोई भी कॉलेज मिलने का चांस ही नहीं था, तो उनका रजिस्ट्रेशन पहले हो चुका था। लेकिन यहाँ पे उनको भी रजिस्ट्रेशन फिर से करना होगा और जो नया कैंडिडेट हैं यानी जिन्होंने कभी रजिस्ट्रेशन तक ही नहीं किया, उनको भी फिर से फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना होगा दोनों स्टूडेंट को। और जो एडमिशन ले चुके हैं उनको यहाँ पे नहीं दिया गया है, यानी उनका पहले एडमिशन करा चुके हैं उनको यहाँ पे नहीं मौका, मौका मिलेगा Mop up round में। वैसे स्टूडेंट जो कहीं रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए काउंसलिंग के लिए उनका फिर से होगा, और जिनको कॉलेज नहीं मिल पाया सेकेंड राउंड तक उनको फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा और चॉइस फिलिंग फिर से होगा। तो दोस्तों, यहाँ देखिए नामांकन के लिए जो एलिजिबिलिटी दिया गया है उसमें बताया गया है जेईई मेंस 2020 में जो सम्मिलित स्टूडेंट हैं उनके पास ऑल इंडिया रैंक कार्ड है एनटीए का, तो वो एलिजिबल है। उसके बाद में टेंथ प्लस यानी इंटर के एग्जाम में या फिर डिप्लोमा के एग्जाम में 45% के साथ जो जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है वो पास होना चाहिए, और जो ओबीसी वाले और एससी एसटी के स्टूडेंट हैं वो 40% अंक के साथ उत्तीर्ण हैं तो वो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद में जो बिहार राज्य के निवासी हैं वो भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, यानी कि इतने एलिजिबिलिटी जिनके पास है वो फॉर्म को फिलअप काउंसलिंग के लिए कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि ऑनलाइन करने का जो लिंक है वो वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगा। 9/10/2020 में ऑनलाइन आवेदन के लिए जो प्रक्रिया है वो उपलब्ध है। कैसे कैसे करना है वो सब डिटेल्स पहले भी मैंने वीडियो में बताया है, वही सेम प्रोसेस को यहाँ पे फॉलो करना है। अब यहाँ देखिए जो फ्रेश ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है इसका जो प्रारंभ होने की जो डेट है वो छः दो है, यानी छः फरवरी से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। और जो रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है वो ग्यारह फरवरी को रात दस बजे तक है। उसके बाद में पेमेंट करने का जो चालान के माध्यम से है वो ग्यारह फरवरी को चार बजे शाम तक है। उसके बाद में क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पेमेंट करने का जो लास्ट डेट है वो बारह फरवरी 2021 तक है। उसके बाद में आपका जो मेरिट लिस्ट है वो चौदह फरवरी को आ जाएगा। और काउंसलिंग का जो प्रारंभिक तिथि है यानी जो अभी एक्सपेक्टेड डेट दिया गया है वो सत्रह फरवरी को दिया गया है कि काउंसलिंग सत्रह फरवरी से होगा। दोस्तों उसके बाद में यहाँ बताया गया है कि समय अभाव के कारण अभ्यर्थी को एडिट का अवसर नहीं दिया जा रहा है, तो यानी आप एडिट को नहीं कर सकते। अतः पूर्ण रूप से आवेदन को भरने के बाद सबमिट करने से पहले पूरी तरह से जांच कर लें, उसके बाद ही सबमिट करें। किसी भी प्रकार की डाटा में परिवर्तन नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको अगर काउंसलिंग करने आता है तो ही काउंसलिंग करें और नहीं करने आता है तो आप मेरे थ्रू या फिर किसी भी थ्रू से करवाएं, लेकिन आप काउंसलिंग अच्छे से करें। और फिर आप कोई भी रजिस्ट्रेशन में कोई गलती करते हैं तो आपको वहाँ पे आपको दोबारा से एडिट करने का चांस नहीं दिए दिया जाएगा। इस कारण से सोच समझकर काम करें। उसके बाद में मॉपअप काउंसलिंग ऑफलाइन आयोजित किया जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखना है कि मॉपअप जो राउंड है वहाँ यहाँ लिखा गया है कि मॉपअप काउंसलिंग है वो ऑफलाइन आयोजित होगी, यानी कि इसके लिए ऑनलाइन आपको सीट अलॉटमेंट नहीं होगा, बस रजिस्ट्रेशन आपका ऑनलाइन होगा। उसके बाद में देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के समय जो आवेदन पत्र भरेंगे उसका जो लिंक दिया गया है वो इस लिंक पे भरना है जो वेबसाइट पे अवेलेबल होगा। उसके बाद में जो भी इंफॉर्मेशन मांगेगा उसे पूरी तरह से डालकर सबमिट करना है और लास्ट में आपको एक प्रिंट आउट डाउनलोड करना है। तो दोस्तों ये मॉपअप का पूरी शेड्यूल है और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करें या फिर हमारे नंबर पे कॉल कर सकते या फिर व्हाट्सएप कर सकते। और दोस्तों मैं यही।